Hello friends, welcome to my YouTube channel indianmomcom. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ त्वचा की एलर्जी के बारे में। त्वचा की एलर्जी के लक्षण क्या होते हैं? हम जब खारिश करते हैं बहुत ज़्यादा रेडनेस आ जाती है, या फिर किसी मच्छर के काटने से, या फिर कोई क्रीम लगाने से, कोई भी मेकअप वाली चीज़ों को यूज़ करने से, कभी-कभी डाई यानी कि हेयर कलर लगाने से इतनी ज़्यादा स्वेलिंग आ जाना, रेडनेस होना, खारिश होना, इसे Skin ki allergy कहते हैं। Skin ki allergy को बहुत ही कम समय में ठीक किया जा सकता है। उसके लिए कुछ ऐसी ज़रूरी बातें हैं जिनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो आपको बता दूं, Skin ki allergy को दूर करने के लिए सबसे पहला काम करना है, जिस चीज़ से आपको एलर्जी है उससे आपको दूर रहना पड़ेगा। ये काम तो आपको 100% करना ही पड़ेगा। आप चाहें कि बिना उस चीज़ से दूरी बनाए आप एलर्जी को, skin allergy को दूर कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता। कुछ लोगों को कलर की डाई से एलर्जी होती है, कुछ को मेकअप से एलर्जी होती है, कुछ लोगों को फंगस से, मिट्टी से, मतलब बहुत लोगों को किसी ना किसी चीज़ से एलर्जी होती है। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ इस एलर्जी को दूर कैसे करें। वो किसी भी चीज़ से आपको दूर रहना होगा जो आपको एलर्जी देती है। अगर आपको एलर्जी हो चुकी है Skin की, यानी Skin पर बहुत ज़्यादा धप्पड़ हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा खारिश होती है, बहुत ज़्यादा रेडनेस आती है, Skin उठी उठी सी दिख रही है, तो उसको दूर करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। मात्र 2 से 3 घंटे के अंदर आप उस एलर्जी को, Skin ki allergy को ठीक कर सकते हैं और पहले जैसी नॉर्मल Skin को दोबारा कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, एलोवेरा का जेल लेना है। अगर आपको घर पे मिल जाए पौधा तो उसके अंदर से क्रश करके जेल निकाल लेना, नहीं तो मार्केट वाला तो लेना ही पड़ेगा। तो आप क्या करिए, एक मोटी लेयर उस Skin के ऊपर चढ़ा देना, जहां भी आपको Skin ki allergy हुई है, खारिश हुई है, रेडनेस आई है, वहां चढ़ा देना। उसके बाद बहुत आराम से आपने क्या करना है, सो जाना, क्योंकि ये काम जब आप रात को करेंगे ना तो ये एक्टिविटी इसकी डबल हो जाएगी। तो आपने सोने से 1 घंटे पहले लगा लेना है, उसके बाद आपने सोना है और सुबह नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। तो आप देखेंगे एक ही रात में जो Skin ki allergy थी, रेडनेस थी, वो दूर हो जाएगी और खारिश वगैरह भी नहीं होगी। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ इसके लिए दूसरा तरीका। तो दूसरे तरीके में आपने क्या करना है, नारियल का तेल लेना है। आप नारियल का तेल ले लीजिए, जैसे आपने 3 चम्मच नारियल का तेल ले लिया। अगर आपने पूरी बॉडी पर लगाना है तो तेल ज़्यादा ले लेना और इसके अंदर छोटी-छोटी कपूर की टिक्की आती है ना, वो इसके अंदर आप 2 डाल देना मसल कर। जब आप हाथ से मसलेंगे तो बहुत आसानी से वो पाउडर फॉर्म में तैयार हो जाती है। तो इसको इस तेल में, यानी कि नारियल के तेल में मिक्स करके उस एरिया पर आप अप्लाई करिए जहां भी आपको खारिश हो रही है, रेडनेस हो रही है, स्किन की एलर्जी हो रही है, चाहे वो एलर्जी किसी भी कारण से हो रही है, तो ये तरीके तो आपको मैंने वो बताए हैं जो आपने बाहर स्किन पर लगाने हैं। इसके अलावा अंदर से एलर्जी को दूर करने के लिए आपने क्या करना है, आपको अपने खून को साफ करना होगा। इसके लिए आपको एलोवेरा का जूस रोजाना पीना होगा। आप तीन चम्मच, सिर्फ और सिर्फ तीन चम्मच एलोवेरा जूस लीजिए, इसे आधे गिलास पानी में मिक्स कर लीजिए और सुबह खाली पेट आप इसे पी लीजिए। ऐसा ही आपने शाम को चाय के टाइम करना है, लेकिन चाय नहीं पीनी, यानी उस टाइम भी आपका खाली पेट ही होना चाहिए। खाना खाए को कम से कम तीन से साढ़े तीन घंटे हो चुके हों। ऐसा आपने दिन में दो बार करना है। ऐसा करने से खून साफ होता है, अंदर से खून प्योर हो जाएगा और स्किन की एलर्जी भी दूर हो जाएगी। तो ये बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन है जिन भी लेडीज़ को, जेंट्स को स्किन की एलर्जी रहती है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपके लाइक से मेरा मोटिवेशन अप होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.